जा हिंद रिटेज़ पैसे औरफ कैस्ति बिलोग करता है काफी फोकस में रहा है और खासकत करोना की बड़ी है क् отвеч उटी नजर बना छरूरी तो आईए देखते हैं कंपनी कैसी है इसका फ्यूचर क्रोफ क्या है क्या हम इसमें इंवेश्टमेंट करना चाहिए या नहीं करना चाहिए और वो लोग जो काफी उपर लेबल भाई करके इसमें फसेंगे उनके लिए क्या अच्छी खबर है वो सब इस वीडियो में सब्सक्राइब करना चाहिए लेकिन 2018 के बाद से थोड़ी बहुत तेजी देखरें को मिली और 2018 की बिच कंपनी एकदम मतलब संदार काम की लेकिन 2019 के बाद से फिर देखेंगो तो कंपरीं में कामधनदा ठख पड़ गया और 2020 तक नील पड़ा रहा कैस का रखते हैं कि कंपनी के चेयर प्राइस उपर की तरह बढ़ना शुरू हुआ और कहां तक बढ़कर आए 12 जनुवरी 2022 तक ज्यादा नहीं दो महां तक कंपनी का सेयर पाइस अप्टरेंड ग्राफ में रहा उसके बाद फिर सेयर पाइस निचे तरफ लुड़कने लगा अब समझे नॉमबर 2021 से जब कंपनी का सेयर पाइस बढ़ना शुरू हुआ उस समय जब कंपनी का सेर पाइस अप्टरेंड मेясा आया 2 पाइस निचेश पैसाथ तक वह नॉम प्रेफ कर पाइस ओंध लिगा नॉन नहीं गया तो और यहां और फेश चारव है और आज देखेंगे तो इसमें अपर सर्किट लगा है मतलब शेयरपाइस अभी और उपर ही जाएगा और जब इसमें अप्ट्रेंड ग्राफ शुरू हो गया है सेयरपाइस सुपर की तरह अब जा रहा है तो समझ लिए एक सब्ता का जो इसका रिटर्न है लगभग पचीस पजेटिव में आ गया है एक सब्ता में 25 परसेंट रिटर्न काने का मतलब हो कि एक सब्ता पहले अगर कोई ब्यक्तिस में एक लाग का इंवेस्टमेंट कर दिया होता तो एक सब्ता में एक लाग पचीस जाए रुपे बन गये होते हैं हालाक एक माह का रिटर्न लगभग 30 परसेंट अभी भी निगेटिव में हैं लेकिन अब अपर सिर्कित लगाए सेयर पाइस उपर जाएगा तो एक माह का रिटर्न यह भी पोजेटिव में आ जाएगा साल भर का रिटर्न अभी इसका ठीक ठागे 230 का मतलब हो कि साल भर पाले अगर कोई 32 में एक लाग का प्रोफिक्त अरणिंग पर से और कुछ खास पिछले कवार्टर में बढ़ा नहीं है रिटर्न तो पिछले कई कवार्टर से बिल्कुल नहीं है एकदम 0000 रह रहा है पिछले कई कवार्टर से इसका कारण है कि मैंने आपको बताया है यहाँ देखें साल 2015 से कंपनी के काम ध प्रोफिट भी कुछ खास नहीं हुआ क्वाटर टू में वी कंपणी को दो लाक का लास हुआ था और क्वाटर थी में लॉस बढ़कर हो गया तीन लाक क्योंकि कुछ सेल्स पड़ेगी कंपणी कर्ज लेकर लेगी तो लॉस बढ़ेगा इसलिए 2,003,003,005 लॉस हो गया और जा रहा है मतलब कंपणी कंपणी बिलकुल निल है और असेट की बात करेंगे कि खुट की संपत्य होते होगा 3,004,006,004,001,007 यह एक अच्छी बात है कि यह बढ़ रहा है मतलब कंपणी की जो खुट की संपत्य उसमें विकास हो रहा है अभी तक यह ठीक मिला इतना क् मार्केट के अब सी 30 करोड़ है तो इस हिसाब से लियाबिलिटीज कंपनी को पर ज्यादा है और यह भी साल दर साल बढ़ते जा रहा है मतलब फंडामेंटली बात करें तो सिर्फ एक आसेट सी जो है जो बढ़ रहा है बाकी सब चीजें जो नहीं हो रहा है कंपनी को ना प्र में ठीक मिला दूसरा कंपनी के असेट बढ़ने तीसरा कंपनी से बाहर है बागी अगर फंडामेंटल कुछ नहीं एकदम बैट फंडामेंटल है लेकिन सवाल है कि क्या आप पेनिया स्टोक में फंडामेंटल देखना चाहिए मैं अगर सही से जवाब दू तो पेनिया स्टोक में अगर स्टोक में इंट्रेस्टेड करने के लिए तो थोड़ा वह इसमाउंट लगा सकते हैं जितना आप की रिस्क लेंगे के कैपेसिटी हो अगर से बढ़ा तो आपको मुनाफ़ा हो जाएगा तो आपको कोई तनाव नहीं होगा उमीद करते हूँ मेरी बाते आपको समझ में आ रही होंगे अगर कोई सवाल है तो मुझसे कमेंट में पूछिए बाकी मिलते हैं नेक्ट वीडियो में और परसनली मुझसे जूड़कर कोई बात पूछना चाहते हैं तो मुझे इशाग नापर भी फॉलो कर सकते हैं धन्यबाद सुप्रिया